अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to Haal e Noor's world. आज मैं आई हूँ अपनी फ्रेंड के घर और मेरी फरमाइश पर बहुत ही ज़बरदस्त सा डेज़र्ट मेरी फ्रेंड मेरे लिए तैयार कर रही है और ये डेज़र्ट मुझे यकीन जानिए बहुत पसंद आया। इतना सॉफ्ट, इतना स्मूथ, चॉकलेटी और कुछ इसमें कॉफ़ी का भी फ्लेवर था। मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा। हम बना रहे हैं tiramisu Coffee Trifle. आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हमने ओवन को प्री हीट किया 350 डिग्री फ़ारेनहाइट या 180 डिग्री सेल्सियस पर। तीन अंडे लिए हैं हमने, इसमें ऐड कर रहे हैं हम one third cup oil, one cup इसमें जाएगा वाटर और एक पूरा पैकेट इसमें जाएगा केक मिक्स का। ठीक है, पहले हम इसको हल्का सा बीट कर रहे हैं एग, ऑयल और वाटर को, और बस अब हम इसने इस, इसमें जो है वो हमने केक मिक्स ऐड कर दिया है वन पैकेट, और अब हम इसको भी बीट कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा ओवर बीट नहीं करना है आपने, बस इतनी देर बीट करना है कि अच्छे तरीके से मिक्सिंग हो जाए और एक स्मूथ सा हमारे पास केक का बैटर रेडी हो जाए। ठीक है, केक मिक्स का जो पैकेट हमने यूज़ किया है वो एक पैकेट यूज़ किया है और इस पैकेट के ऊपर तमाम डायरेक्शंस लिखी हुई होती हैं कि आपने केक कैसे बनाना है। तो इस पे लिखा हुआ था कि आपने तीन अंडे यूज़ करने हैं और वन थर्ड कप ऑयल लेना है और वन कप ऑफ वाटर लेना है। तो बस उसी को डायरेक्शंस को फॉलो करते हुए हमने अपना केक का स्मूथ सा बैटर जो है वो तैयार कर लिया है। और बस अब हम इसे मोल्ड में ट्रांसफ़र करेंगे। बटर पेपर लगाया, बटर पेपर को हम थोड़ा सा ऑयल ड्रिजल करके अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। आप किसी भी और मोल्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने यहाँ पर ग्लास की डिश एक यूज़ की है, ठीक है, रेक्टेंगुलर शेप वाली जो होती है। आपकी मर्ज़ी है, आप किसी भी मोल्ड में इसे बेक कर सकते हैं। और अगर आप घर पर केक नहीं बनाना चाहते तो बाज़ार से जो बेकरी से प्लेन केक्स मिल जाते हैं ना easily, tea cakes, vanilla cakes या जो प्लेन वाला सादा केक जो होता है वो केक आप ख़रीद लें और बाकी की recipe आप आगे एज it is follow करें। बस अब हम इसे ओवन में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। 30 से 35 मिनट हमें लगे केक को बेक करने में। बीच में हमने इसे एक दफ़ा खोल कर भी देखा, जब 25 मिनट हो गए तो हमने इसे खोल कर देखा, लेकिन उस वक्त जो है वो केक के ऊपर कलर भी नहीं आया था, तो हमने इसे वापस बंद कर दिया। और तकरीबन 10 मिनट के बाद हमने इसे जब दोबारा देखा तो केक के ऊपर बहुत ही ज़बरदस्त सा गोल्डन कलर आ गया था। नाइफ़ की मदद से हमने इसे चेक किया और ये अंदर तक बहुत अच्छे तरीके से बेक हो चुका है। ठीक है, बस अब हमने इसे निकाल लिया है और हम इसे ठंडा होने के लिए रख रहे हैं ताकि ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर आ जाए। दूसरी तरफ हम तैयारी कर रहे हैं चॉकलेटी क्रीम चीज़ की। इसके लिए हमने 200 ग्राम क्रीम चीज़ ली है फिलाडेल्फिया की, तकरीबन वन कप के करीब है ये। आप चाहें तो इसकी जगह किसी भी और ब्रांड की क्रीम चीज़ यूज़ कर सकते हैं। कीरी की यूज़ कर लें, पक की यूज़ कर लें, पेडिस्ट्रिन की क्रीम चीज़ अवेलेबल होती है। आप कोई भी क्रीम चीज़ किसी भी ब्रांड की आप यूज़ करना चाहें यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इसको हल्का सा हमने बीट करके स्मूथ कर लिया।
बहुत ज़्यादा बीट आपने नहीं करना है। ये काम आप मैनुअल बीटर की मदद से भी कर सकते हैं, अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो। बस अब हम इसमें ऐड करेंगे हैवी व्हिपिंग क्रीम वन कप। आप यहाँ पर नेस्ले की कोई भी क्रीम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पर हैवी व्हिपिंग क्रीम यूज़ की है। साथ ही हम इसमें ऐड कर रहे हैं हाफ़ कप हर्शीज़ chocolate सिरप का। आप किसी भी और ब्रांड का chocolate सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी इजीली अवेलेबल हो। ये भी चला गया इसमें। थोड़ा सा हमने इसको दोबारा से बीट किया है। मिक्सिंग करते जा रहे हैं हम साथ साथ। थोड़ा सा इसको बीट करके फिर हम इसके अंदर जो है वो शुगर ऐड करेंगे। पाउडर्ड शुगर है हमारे पास, आइसिंग शुगर जिसको कहते हैं। और शुगर जाएगी ऑलमोस्ट हाफ़ कप के करीब, ठीक है। थोड़ा सा और ऐड करेंगे क्योंकि ये छोटा वाला कप है, वन फोर्थ वाला है। हाफ़ कप शुगर हमने ऐड कर दी इसमें और अब हम इसे दोबारा अच्छे तरीके से मिक्स कर रहे हैं। ओवर बीटिंग नहीं करनी है आपने। अगर हम ओवर बीटिंग करेंगे तो उससे फिर वो क्रीम जो है वो बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी और टेक्सचर ऐसा हो जाएगा जैसे हम केक्स वगैरह के ऊपर क्रीम लगाते हैं। तो मुझे ये ऐसे ही पसंद है, बहुत ज़्यादा मैं इसको थिक नहीं करती हूँ, ठीक है। तो बस हमने ये करने के बाद जो है वो केक के पीसेस कट किए। केक के पीसेस को हम जो भी हमारी सर्विंग डिश होगी उसकी बेस में लगाते चले जाएंगे। कितना ज़बरदस्त सॉफ्ट केक जो है वो हमारा तैयार हुआ है, ये देखें आप। और ये देखें हम इसको बेस में लगाते जा रहे हैं अपनी सर्विंग डिश की। आप कोई भी सर्विंग डिश जो आप यूज़ करना चाहें आप यूज़ करें। अच्छे तरीके से पूरी बेस में केक के तमाम पीसेस हमने लगा दिए हैं, कहीं से कोई भी जगह हमने खाली नहीं छोड़ी। थिकनेस जो है वो तकरीबन वन इंच के करीब होनी चाहिए, इससे ज़्यादा थिकनेस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फिर वरना नीचे का केक जो है वो ड्राई ड्राई रह जाता है और वो सब कुछ जो है वो अच्छे तरीके से सोक नहीं कर पाता, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा थिक लेयर आपने नहीं लगानी है, जैसे कि हमने वन इंच की लगाई है, आप भी वन इंच की लगाइएगा। अब हम तैयार कर रहे हैं कॉफ़ी सिरप। इसके लिए हमने लिया है एक टेबल स्पून कॉफ़ी का और इसमें ऐड कर रहे हैं हम तकरीबन पौन कप के करीब, यानी कि three fourth cup of water. अगर आप बहुत ज़्यादा बिटर टेस्ट पसंद नहीं करते कॉफ़ी का, तब आप वन टीस्पून कॉफ़ी लीजिएगा, वो इनफ होती है, ठीक है। और अगर आप चाहें तो उसमें सिरप में शुगर भी ऐड कर सकते हैं वन टीस्पून के करीब। हमें थोड़ा सा बिटर फ्लेवर पसंद है तो हमने वन टेबल स्पून कॉफ़ी को जो है वो पानी में डिज़ोल्व किया और तमाम केक के ऊपर जो है वो अच्छे तरीके से इवनली जो है वो उसको चम्मच की मदद से पोर किया। और अब हम इसके ऊपर डाल रहे हैं अपनी चोको क्रीम चीज़ जो हमने बैटर तैयार किया था, जो हमने क्रीम चीज़, chocolate सिरप, शुगर और व्हिपिंग क्रीम को बीट करके हमने तैयार की थी ना, ये अपनी टॉपिंग, ये हमने इसके ऊपर पूरा पोर कर दिया है अच्छे तरीके से। क्रीम जो है वो हमारी, ठीक है।
ये केक की थिकनेस और इसकी ऊपर जो आपने क्रीम, जो चॉकलेटी क्रीम पोर की है, क्रीम चीज़, इसकी थिकनेस बिल्कुल तकरीबन बराबर होनी चाहिए। जितनी केक की थिकनेस है उतनी इसकी भी थिकनेस होनी चाहिए। बस आप इसे गार्निश करें, ऊपर से chocolate चिप्स डालें, ओरियो बिस्किट तोड़ के डालें, या आप इसके ऊपर कैडबरी की chocolate के पीसेस डाल सकते हैं, क्रश करके डालें, जैसे भी आपका दिल करे। इसको सर्व करें आप बिल्कुल ठंडा ठंडा। तकरीबन आपने कम से कम तीन से चार घंटा जो है वो इसको फ्रिज में रखना है और चाहें तो आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। चलें जी, हम एंजॉय कर रहे हैं अपना ज़बरदस्त सा चॉकलेटी tiramisu Coffee Trifle. दुआ में याद रखिएगा, फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।